भारत की राजधानी दिल्ली में लगातार दो बार आम आदमी पार्टी की सरकार बनाने और पंजाब में बीजेपी को पीछे छोड़कर अपनी सरकार बनाने के बाद आगामी लोकसभा चुनाव की भी तैयारी आम आदमी पार्टी के अध्यक्ष और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने तेज कर दी है। लेकिन आम आदमी पार्टी के बढ़ते कदमों को देखते हुए किसी न किसी के पेट में तो दर्द ज़रूर हो रहा है। बीते 19 अगस्त को आम आदमी पार्टी के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया के घर पर सीबीआई की 14 घंटे की रेड हुई, लेकिन उस रेड में सीबीआई को मनीष सिसोदिया के घर से कुछ भी हासिल नहीं हो पाया। पर उसके बाद उनके बैंक लॉकर भी सीबीआई द्वारा तलाशे गए, लेकिन सीबीआई को उन लॉकरों से भी कुछ हासिल नहीं हुआ। इन सब विवादों से निकलने के बाद अब आम आदमी पार्टी को फिर से एक नई चुनौती का सामना करना पड़ेगा। आपको बता दें कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल के बीच विवाद थम नहीं रहा है। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने केजरीवाल सरकार के एक और फैसले के खिलाफ सीबीआई जांच की सिफारिश की है। यह मामला दिल्ली सरकार की ओर से हजार बसों की खरीद को लेकर जुड़ा हुआ है। दिल्ली सरकार पर हजार लो फ्लोर बसों की खरीद में अनियमितता और भ्रष्टाचार का आरोप लगाया गया है। आपको बता दें कि दरअसल 2019 में दिल्ली की केजरीवाल सरकार ने 1000 बसों की खरीद के लिए टेंडर जारी किया था और वर्ष 2020 में बसों के रखरखाव के लिए टेंडर जारी हुआ था। बसों की खरीद में जारी टेंडर में अनियमितता का आरोप लगा है। इस मामले में एलजी ने चीफ सेक्रेटरी से रिपोर्ट मांगी थी और उसके बाद मामले की जांच सीबीआई से कराने की सिफारिश की गई है। लेकिन जैसे ही सीबीआई जांच की सिफारिश की बात दिल्ली सरकार को पता चली तो दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने अपने एक बयान में कहा कि टेंडर रद्द हो गए हैं और बसें कभी खरीदी ही नहीं गईं। एलजी पर खुद भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं और ध्यान भटकाने के लिए इस तरह की जांच के आदेश दे रहे हैं। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।